बारिश और बाढ़ से बेहाल आधे हिंदुस्तान के लिए आज भी राहत की कोई खबर नहीं आई। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में भारी बारिश का दौर जारी है और मौसम विभाग ने तो रेड अलर्ट तक जारी कर दिया है। आइए आपको मुंबई में बारिश की स्थिति बताते हैं और ताजा जानकारी और अपडेट देने के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता सहयोगी मृत्युंजय कुमार झा जुड़ेंगे। उनसे जानेंगे आखिरकार मुंबई में आज क्या हाल है। दरअसल मुसीबतें कम नहीं हो रही, मुंबई में खासतौर पर और महाराष्ट्र में बारिश का रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। मतलब बहुत बारिश होगी और जिस वजह से स्कूल और कॉलेजेस तक को बंद कर दिया गया है एहतियात के तौर पर। आइए मुंबई चलते हैं मृत्युंजय के पास। मृत्युंजय, बहुत बारिश हो रही है वहाँ पर, यहाँ तक कि स्कूल-कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। क्या है ताजा स्थिति?
बिल्कुल बिल्कुल, जबरदस्त बारिश का माहौल बना हुआ है। और आपको बता दें कि ताज़ा अपडेट ये है मुंबई की बारिश को लेकर कि पहले मौसम विभाग ने आज दोपहर तक के लिए रेड अलर्ट जारी किया था, लेकिन अब इसे बढ़ाकर शुक्रवार सुबह तक कर लिए कर, तक कर लिए कर दिया गया है। मतलब ये कि अब शुक्रवार सुबह तक रेड अलर्ट है IMD की तरफ से। मतलब ये कि कल तक भारी बारिश की संभावना जताई गई है। ज़बरदस्त बारिश हुई है और आप देखिए कि हफ्ते भर से ज़्यादा का अब दिन यहाँ पर गुजर चुका है, जबकि मुंबई में लगातार भारी बारिश हो रही है। और जुलाई के महीने में मुंबई ने नया रिकॉर्ड बनाया है और इतिहास में पहली बार जुलाई में सबसे ज़्यादा, मतलब साढ़े पंद्रह सौ एम एम से ज़्यादा की बारिश हुई है। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त आप देखिए, मैं साउथ मुंबई का ये इलाका है मेरे पीछे, और ज़बरदस्त बारिश इस वक्त भी मुंबई में हो रही है। और एहतियातन यहाँ पर स्कूल-कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। जो एग्जाम्स थे कुछ एग्जाम्स को कैंसिल किया गया है और बीएमसी ने एडवाइजरी जारी की है रोड सेफ्टी को लेकर, और ये कहा है कि आप सड़क पर बहुत सावधानी से चलें, फिसलन वाली सड़क पर ना जाएं, गाड़ी धीरे चलाएं और इस बात का पूरा ख्याल रखें कि आप जहां पर जा रहे हैं वहां पर पानी ना भरा हो, कहीं भी आपको गड्ढे, गड्ढा मिल सकता है, इस बात की आशंका होगी, तो लिहाजा बहुत एहतियात बरतने की राय और एडवाइजरी यहाँ पर बीएमसी की तरफ से जारी की गई है। और अगले दो तीन दिनों तक का अगर आउटलुक हम देखें तो IMD का कहना है कि कोंकण का इलाका और मध्य महाराष्ट्र के इलाके में ज़बरदस्त बारिश की संभावना अगले दो तीन दिनों तक बनी हुई है। मुंबई के लिए कल सुबह तक रेड अलर्ट है, मतलब भारी बारिश है। आज स्कूल-कॉलेज बंद कर दिए गए थे, अब कल के लिए नई एडवाइजरी आएगी, लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि कल भी मुंबई और आसपास के इलाकों में स्कूल-कॉलेज बंद रहेंगे।
जी धन्यवाद करेंगे मृत्युंजय मुंबई से ताजा अपडेट देने के लिए। तो मुंबई में आज और अगले 24 से 48 घंटे काफी ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है, क्योंकि बारिश का रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है।